अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? इंशाअल्लाह ताला आप अपने घरों में खुश और आबाद हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह से हम भी सब अच्छे हैं। Welcome back to my YouTube channel daily routine by Rizwanagabal में आप सबका वेलकम है। तो देखिए ये Farmhouse का व्यू है, आपको मैं आज दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मेरे हस्बैंड गए थे, तो देखिए ये मेरे हस्बैंड आपको पूरा व्यू दिखाएंगे Farmhouse का। तो आप देखिए आगे। तो ये Farmhouse जो है ना वो प्रिंसिपल साहब का है, सादरिया साहब इनका नाम है। तो वहाँ कुछ काम से मेरे हस्बैंड को बुलाया था, तो वो वहाँ पे गए थे। तो उन्होंने वहाँ का वीडियो बनाया है, तो वो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो ये सर जो है सादरिया सर, इनकी स्कूल भी है, वो प्रिंसिपल है। तो थोड़े आगे की ओर उनका Farmhouse है। देखिए तो यहाँ पे चेयर वगैरह सब लगाई गई है। तो यहाँ पे बैठने की भी देखिए इंतज़ाम किया गया है। तो अभी देखिए यहाँ से हम आगे की ओर चलते हैं मेरे हस्बैंड, तो आपको दिखाते हैं कि आगे आगे क्या है यहाँ पे बना हुआ, वो सब आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे आके बहुत ही अच्छा लगता है सभी को। तो देखिए ये Farmhouse पे आ जाएं तो हमें गार्डन जैसा ही महसूस होता है कि यहाँ जैसे कि गार्डन में हम आ गए हैं, इस तरह से ही हमें महसूस होता है। कितनी खुली खुली जगह है और कितना अच्छा व्यू भी है यहाँ पे। और बहुत सारे पेड़ है देखिए यहाँ पे इस तरह के, और बहुत ही किस्म के यहाँ पे पेड़ है देखिए। और ये नारियली है, जो हम नारियल पानी पीते हैं ना, वो नारियली देखिए यहाँ पे कितने इस पे नारियल आए हुए हैं, कितने नारियल इस पे लगे हुए हैं देखिए इस तरह से। और नारियल पानी के तो पीने के कितने ही फ़ायदे होते हैं, जैसे कि हम सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हैं, इससे अच्छा तो हम नारियल पानी पिए तो वो हमारे जो बॉडी है ना उसके लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पे देखिए पानी की जो होती है ना टंकी, वो लगाई हुई है। और यहाँ पे कुंडियों में पानी भरा जाता है, तो यहाँ सब हाथ पैर मुंह वगैरह धोते हैं और यहाँ पे कपड़े भी धोने का इंतज़ाम है। और यहीं से ही सब पौधे और पेड़ जो होते हैं ना उनको पानी पिलाया जाता है। देखिए इस तरह से सबको पानी पिलाते हैं पौधों को। और यहाँ पे बहुत सारे वेजिटेबल्स भी उगाए हैं, तो आगे आप देखिए मैं आपको सब दिखाती हूँ। तो देखिए इन पौधों में क्या लगा हुआ है, देखिए अभी आपको मेरे हस्बैंड दिखाएंगे। तो यहाँ पर टमाटर का पौधा है देखिए। तो ये सब सब्जियाँ अपने खेत में ही लगा लेते हैं, जैसे कि ये Farmhouse पे। तो देखिए यहाँ पे क्या है, ये पत्ता गोभी है देखिए, आगे भी पत्ता गोभी ही है देखिए यहाँ पे।
तो हमारे खेत की सब्जियाँ तो कुछ अलग ही बात होती है। तो देखिए इनके यहाँ सब इन्होंने सब्जियाँ लगाई हुई है, देखिए इस तरह से। तो क्या है कि ताज़ी वाली मिल भी जाती है और खाना बनाने भी आसानी रहती है। तो देखिए यहाँ पे बनाना का पेड़ है, देखिए यहाँ पे कितने सारे बनाना आए हुए हैं। यहाँ पे सब्जियों के साथ फ्रूट्स भी है, देखिए। और अभी आगे की ओर चलते हैं तो आपको दिखाते हैं कि आगे की ओर कितने सारे फ्रूट्स है। तो आप देखिए यहाँ पे पपीते का पेड़ आ जाएगा, तो यहाँ पे कितने सारे पपीते लगे हुए हैं। तो आज आपसे मैं जो व्लॉग शेयर कर रही हूँ, वहाँ मैं तो नहीं गई थी, सिर्फ मेरे हस्बैंड गए थे, तो वो क्लिप बना के लाए हुए हैं, तो वो आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। फिर से आपको मैं एक बार बता देती हूँ। तो जो पास में है जो खेत, वो गेहूं का खेत है पूरा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे गेहूं की खेती हो रही है। और देखिए यहाँ पे नारियल पानी है। तो यहाँ पे Farmhouse पे नारियल पानी के जो पेड़ है ना, वो बहुत ही ज़्यादा है। देखिए तो हमें गेहूं है, फ्रूट्स है, वैसे खाने में तो बहुत मज़ा आता है, लेकिन जब इनके पेड़ पौधे लगते हैं तो उन्हें कितनी मेहनत पड़ती है बड़ा करने में। तो यहाँ पे देखिए छोटी नारियली है, तो इन्हें बड़ा करने में कितने दिन चले जाते हैं, सालों तक चले जाते हैं, तब जाके ये बड़े होते हैं। और देखिए ये छोटू सा है पपीते का पेड़, देखिए यहाँ पे भी पपीते लग गए हैं। और एक पपीता तो यहाँ पे पेड़ में ही पक गया है। तो देखिए यहाँ पे हरा प्याज है, देखिए इस तरह से यहाँ उगाया गया है हरा प्याज। और ये पास में ही हरा धनिया है। और देखिए छोटू सा नारियल का पौधा अभी लगाया हुआ है और इसके आसपास में ये हरा प्याज और हरा लहसुन भी इन्होंने उगा दिया है यहाँ पे। अब आगे देखिए यहाँ पे हरा प्याज है, हरा लहसुन है और नारियली के छोटू से छोटू पेड़ है। ये Farmhouse हमारा जो विलेज है ना, उसके थोड़े आगे की ओर ही है। और यहाँ पे मिट्टी की खुशबू इतनी अच्छी आ रही थी, मेरे हस्बैंड बता रहे थे, एकदम यहाँ पे सौंधी सौंधी मिट्टी की खुशबू आ रही थी। यहाँ से आगे की ओर आपको अभी मेरे हस्बैंड लेके जाएंगे और आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे क्या-क्या है आगे की ओर। तो यहाँ पे आपको पेड़ पौधे सब्जियाँ सब दिखा दी है। और फिर जो अब हम आगे से आए थे ना, वहीं पे वापस हम जा रहे हैं। Farmhouse के अंदर जब हम एंटर होते हैं ना, वहीं पे अब जाएंगे। तो अभी तो ठंडी का मौसम है, लेकिन दोपहर के टाइम में तो धूप ज़्यादा ही हो जाती है। और ऐसा खुला मैदान हो, Farmhouse वगैरह हो, तो बहुत ही धूप लगती है।
तो देखिए ये भी पत्ता गोभी है। तो जो आपको आगे दिखाई थी वो छोटी पत्ता गोभी थी और ये बड़े वाली पत्ता गोभी है। और देखिए ये पालक है, जो हम भाजी बनाते हैं ना पालक की भाजी, वो ये पालक है। और देखिए हरा प्याज भी है यहाँ पे और इसके आगे की ओर हरा धनिया है। देखिए यहाँ पे हरा धनिया भी कितना सारा है माशाल्लाह से देखिए, और एकदम फ्रेश वाला ताज़ा हरा धनिया। और ये देसी धनिया है। देखिए यहाँ पे इस तरह से कितना सारा धनिया लगा हुआ है। तो देखिए आगे की ओर मेरे हस्बैंड चल दिए हैं और अब ये सीढ़ी है उस पर चढ़ गए हैं और पेड़ पे से वो नारियल उतार रहे हैं। तो नारियल उतारने में तो बहुत तकलीफ़ पड़ जाती है, क्योंकि हाथ से उतारते हैं तो हाथ भी दु जो है ना वो दुखने लगता है। लेकिन इसका जो नारियल पानी उतारने का औजार होता है ना, उससे आसानी से नारियल पानी हम उतार सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कोई भी औजार वगैरह नहीं था, तो मेरे हस्बैंड ने इस तरह से हाथ से ही इन्हें तोड़ लिया था। तो उन्होंने तो आज फ्रेश वाले नारियल पानी पिए हैं। तो देखिए यहाँ पे नारियल पानी को उतारने में कितनी तकलीफ़ पड़ रही है, क्योंकि यहाँ पे कोई औजार वगैरह नहीं था, तो हाथ भी इनके दर्द करने लगे थे। लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और हाथ से ही इन सबको उतार लिया। देखिए, और गर्मियों में तो आम की सीज़न आती है ना, तभी भी Farmhouse पे मज़ा आता है, क्योंकि आम तोड़ने में भी कितनी मज़ा आती है ना वो फ्रेश फ्रेश मैंगो खाने की। और पौधों पे पके हुए आम तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो देखिए यहाँ पे नारियल पानी सब उतर गए हैं। तो अब ये सब फ्रेंड्स जो हैं वो इंजॉय करेंगे नारियल पानी को एक साथ बैठ के। तो अभी ये ढूंढ रहे थे ताकि नारियल पानी को कट कर सके ये, तो इन्हें कहीं दिखाई नहीं दे रहा था कि किससे नारियल पानी को कट किया जाए, तो वो भी वो ढूंढ रहे थे। तो अब आगे की ओर चल रहे हैं। देखिए तो पूरा Farmhouse घूमने के बाद और सबको घुमाने के बाद वो थक गए थे। तो देखिए यहाँ रेस्ट करने के लिए बनाया गया है, चेयर वगैरह सब है, तो वहाँ यहाँ पे वो रेस्ट कर लेंगे थोड़ा सा। तो देखिए यहाँ पे जो हम बैठने की ये अलग व्यवस्था यहाँ पे रखी गई है और चेयर वगैरह सब है, तो यहाँ पे हम रेस्ट कर सकते हैं। तो ये चेयर आपने पहले कभी नहीं देखी होगी, तो ये चेयर आपको अलग सी दिखाई देगी। तो यहाँ पे हमारे गांव के आसपास Farmhouse में वगैरह में ऐसी जो चेयर भी होती है, और जो हमारे यहाँ खाट बोलते हैं, तो वो आराम करने के लिए जो वो सिंदरी आती है ना, उससे बनाते हैं, वो खाट बोलते हैं, खाटला बोलते हैं गुजराती में। इससे आराम करते हैं, रेस्ट करते हैं।
और देखिए आगे की ओर आपको फिर घुमाने लगे हैं मेरे हस्बैंड। तो देखिए ये यहाँ पे किचन है, तो यहाँ पे कुछ गेस्ट आ जाए वगैरह, पार्टी करनी हो तो यहाँ पे भी खाना भी बना सकते हैं। और यहाँ पे भी बैठने का देखिए कितना अच्छा इंतज़ाम किया गया है। और यहाँ पे भी सब नारियली के ही पेड़ हैं। और ये सर की फोर व्हील है, सादरिया साहब है ना, उनकी ये फोर व्हील है। तो ये रहते तो Junagadh पे ही हैं, लेकिन Farmhouse हमारा जो विलेज है ना उसके भी आगे हैं। तो ये फोर व्हील लेके यहाँ पे Farmhouse पे अक्सर आ जाते हैं। तो इस कार को इन्होंने थोड़ी ड्राइव भी कर ली थी और फिर यहाँ पे इन्होंने रख भी दिया था। तो देखिए नीचे तो किचन है, रूम है और ये इसकी टेरेस है। देखिए यहाँ पे छत है। तो छत पे आने से देखिए यहाँ पे पेड़ एकदम नज़दीक दिखाई देंगे आपको, देखिए इस तरह से। तो ये पेड़ देखिए सौ सौ का जो आता है ना, सौ पीस का, इस तरह से ये पेड़ भी सौ का बना हुआ है। देखिए ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पेड़ पौधे हमें उपयोग हो वही लगाए जाएं। यहाँ पे जो पेड़ पौधे जो हम खुशी से लगाते हैं सौ के, वो भी यहाँ पे लगाए गए हुए हैं। तो जो आपने आगे देखा वहाँ पे मकाई है, जुआर है, सब जो अनाज होता है ना वो वहाँ पे उगाया गया है। और यहाँ पे छत पे ही पानी की टाकी भी इन्होंने लगा दी है। तो अब हम छत पे आपको सब कुछ दिखा दिया है। तो अब हम नीचे जाएंगे तो आपको आगे का व्यू दिखाएंगे। देखिए आगे क्या-क्या है। आप प्लीज़ ये वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा, पूरा वीडियो देखेगा, आपको बहुत ही मज़ा आएगा और इन्जॉय होगा Farmhouse को देखकर। तो अभी आगे की ओर चलते हैं, तो मेरे हस्बैंड आपको दिखाएंगे कि आगे और क्या बना हुआ है। तो यहाँ पे Farmhouse पे बहुत अच्छा लगता है, मज़ा भी आती है, बहुत इंजॉय भी होता है, क्योंकि यहाँ पे किचन है और बेंचेस है, चेयर है और यहाँ पे बच्चे भी इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे झूले भी है। तो कभी कोई गेस्ट आ जाए और यहाँ पे लाए और पार्टी वगैरह भी करनी हो तो फुल एंजॉय यहाँ पे हो जाता है। और देखिए आगे की ओर यहाँ पे बहुत बड़ा वाला यहाँ पे रूम है। देखिए इतना बड़ा, बहुत बड़ा रूम है, क्योंकि यहाँ पे जो सामान वगैरह है वो सब यहाँ पे ही रखते हैं। देखिए कितना बड़ा हॉल है यहाँ पे बना हुआ। और आगे देखा ना आपने, पानी का पाइप भी लगा हुआ है। तो यहाँ पे चाय और खाना बना लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे बर्तन वगैरह धोने की भी सुविधा है सब। देखिए यहाँ पे तो हमें तो देख के ही बहुत अच्छा वहाँ का व्यू लग रहा था। ये Farmhouse को देख के तो मेरे हस्बैंड को मैंने बोला कि आप तो वहाँ पे गए थे तो आपको कितना इंजॉय आपने किया होगा और आपको कितना मज़ा आया होगा। तो देखिए ये मेरे हस्बैंड के फ्रेंड्स है जो यहाँ पे अभी चेयर पे बैठे हुए हैं और ये हमारे विलेज में ही रहते हैं, तो ये हमारे नेबर भी हैं। तो हमारे घर के ठीक सामने ये रहते हैं। तो सादरिया साहब जो है ना, मेरे हस्बैंड को कुछ भी काम हो तो बुलाते हैं, तो मेरे हस्बैंड जाते ही हैं उनका काम करने के लिए। तो देखिए ये आसो पालव के पेड़ है, तो दीपावली में इसके तोरण बनाते हैं, तो ये उम्रे पे लगाए जाते हैं ना, वही आसो पालव के ये पेड़ है यहाँ पे। और सब दुकानों पे भी दीपावली में लगाए जाते हैं, गेट पे लगाए जाते हैं। तो आज का वीडियो मेरा पूरा आपको ये Farmhouse का ही मिलेगा। तो यहाँ पे पूरा गार्डन एरिया है और यहाँ पे एकदम शुद्ध और ताज़ी वाली हवाएं होती है, क्योंकि पेड़ और पौधे तो हमारे जीवन में हमारी तंदुरुस्ती के लिए बहुत ही अच्छे फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे बहुत अच्छा ऑक्सीजन भी मिल जाता है। तो देखिए अब हम आगे की ओर चलते हैं। तो यहाँ से जब हम एंटर होते हैं ना, वो एरिया है आगे के अंदर जाने का हमारा, जो हम एंटर होते हैं ना Farmhouse में वो। तो देखिए यहाँ पे बाइक वगैरह सब पड़ी हुई है और फोर व्हील भी है और ये पलंग है, देखिए यहाँ पे रखे हुए हैं बैठने के लिए। और ये गेट है अंदर एंटर करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए झूला भी है और रूम भी है यहाँ पे बनाए हुए। कभी कोई गेस्ट वगैरह आ जाए तो उन्हें ठहराने के लिए रूम भी तैयार किया गया है सादरिया साहिब ने। और बाहर निकलते ये रास्ता है, देखिए इस तरह से आपको दिखाई देगा। और Farmhouse में मकान भी बनाए हुए हैं। और देखिए यहाँ पे पूरी खेती गेहूं की है। आप देखिए कितने अच्छे गेहूं लग रहे हैं ना। तो आज की आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक ज़रूर कर देना। और जो मेरी वीडियो को लाइक करते हैं उन सबको मेरी तरफ से thank you so much है। और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को ज़रूर टच करना ताकि जो मेरी अगली वीडियो है इसकी आपको नोटिफिकेशन आ जाए।
ये सादरिया साहब है, ये इनका Farmhouse है और ये Farmhouse के मालिक है यहाँ के। तो ये सादरिया साहब गवर्नमेंट जॉब करते हैं और उनके जो वाइफ है वो भी गवर्नमेंट जॉब करते हैं। तो सादरिया साहब है वो प्रिंसिपल है और इनकी वाइफ है वो प्रोफेसर है। तो अभी सादरिया साहब रिटायर हो चुके हैं और कंजा में उन्होंने घर की स्कूल बनाई हुई है। स्कूल में 300 बच्चे वहाँ पे पढ़ रहे हैं इनकी स्कूल में। और ये बहुत अच्छे प्रिंसिपल भी रह चुके हैं और बच्चों पे बहुत ही ध्यान से इन्हें एजुकेशन देते हैं और बहुत ही मेहनत करते हैं बच्चों के पीछे। ये बच्चों को पढ़ाने की बहुत ही ये मेहनत से पढ़ाते हैं बच्चों को। तो मेरे चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और ये वीडियो को लाइक भी आप कर देना। तो इसी के साथ हम चलते हैं और अगले वीडियो में मिलते हैं। और आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा दुआ में ख़ास याद रखना। अल्लाह हाफिज़।